English में डाउट दोस्तों, तो ज्वाइन कीजिए मुझे। मेरा नाम है Yash, मैं रिपेयर करूंगा आपके इंग्लिश के डाउट्स हिंदी में। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल English Workshop में। English Workshop में आज करते हैं Confusing Verbs Part 2। तो शुरू करते हैं आज का सफर। सबसे पहले आपके लिए एक टेस्ट, तो इसमें सेंटेंसेस दिए हैं और आपके सामने चॉइसेस हैं। ग्रीन कलर में जो वर्ड्स हैं ये आपको बताना है कौन सा सही आएगा। तो यहाँ एक पॉज ले सकते हैं, इनको देख सकते हैं, बाकी हम आगे बढ़ेंगे। Confusing Verbs, तो पहले फॉल और फेल, तो ये दोनों ही Verbs हैं। फॉल Intransitive Verb है, इसके बाद ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। फेल आपका Transitive Verb है, इसके बाद ऑब्जेक्ट आ जाएगा। फॉल का अर्थ होता है गिरना, खुद ही गिर जाना, और फेल का अर्थ होता है गिराना, किसी को गिराना, जिसको गिराएंगे वो ऑब्जेक्ट हो जाएगा। और Verbs हैं तो इनकी फॉर्म्स भी होंगी। फॉल की होगी फेल फॉलन, और फेल की फेल्ड और फेल्ड। इनके सेंटेंसेस देखिए। One of the players got a punch and fell heavily to the ground. एक प्लेयर को घूंसा लगा और वो ग्राउंड में गिर गया। Hundreds of trees have fallen down in the recent storms. तो हाल ही में आए तूफान में बहुत सारे पेड़ गिर गए हैं, सैकड़ों पेड़। Trees were falling from her eyes at the time of separation. तो जुदाई के समय उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे, गिर रहे थे, खुद ही गिर रहे थे। He felled his opponent with a punch to the head. उसने अपने प्रतिद्वंदी को एक घूंसा मारकर नीचे गिरा दिया। गिराने की सेंस हो रही है इसमें। A great number of trees have been felled by some greedy smugglers. तो बहुत सारे लालची स्मगलर्स के द्वारा बहुत सारे पेड़ गिराए गए हैं। तो गिराने की सेंस है, Transitive Verb है। Little strokes fell great oaks, ये कहावत है। छोटी छोटी चोटें, स्ट्रोक चोटें होती हैं, बड़े बड़े दरख्त को भी गिरा देती है। यानी छोटे छोटे प्रयासों से बड़े बड़े मुसीबतों को भी हम हल कर सकते हैं, ये इसकी सेंस निकलती है। आगे राइज और रेज। राइज वर्ब है आपका Intransitive, रेज वर्ब है Transitive. तो राइज का अर्थ होता है उठना, बढ़ना, उदय होना, और रेज का अर्थ होगा उठाना, बढ़ाना या पाल पोस के बड़ा करना। तो राइज की फॉर्म्स होंगी रोज और राइजन, रेज की होगी रेज्ड और रेज्ड।
सेंटेंसेस देखिए, when the जज entered everyone rose to welcome him. जब जब जज साहब ने एंटर किया तो सभी खड़े हो गए स्वागत के लिए। The sun has risen but is still in bed. तो सूर्य उदय हो गया है लेकिन वो अभी भी बिस्तर में है, सो रहा है। The pollution in the city is rising day by day. तो शहर में जो पोल्यूशन है, प्रदूषण, वो दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है। He is raising a lot of cattle in the farm. तो फार्म है उसका, उसमें बहुत सारे मवेशियों को वो पाल पोस रहा है, उनकी देखरेख कर रहा है। The school has raised the standard of education in the last two years. पिछले दो सालों में स्कूल ने शिक्षा का स्तर बढ़ा दिया है। A few people have raised their voice against the injustice. तो कुछ लोगों ने अन्याय के खिलाफ आवाज उठाई है। उठाने के सेंस है, Transitive Verb है। फ्लाई वर्ब है आपका, फ्लो ये भी वर्ब है। फ्लाई Intransitive और Transitive दोनों है और फ्लो आपका सिर्फ Intransitive है। तो फ्लाई का अर्थ होता है उड़ना, उड़ाना, और फ्लो का अर्थ होता है बहना। तो इनकी फॉर्म्स भी होंगी, फ्लाई की होगी फ्लू, फ्लोन, और फ्लो की होगी flowed or flowed। इसकी जो थर्ड फॉर्म है, इनमें हमेशा डाउट रहता है, फ्लोन की जगह फ्लोड लगा देते हैं, फ्लोड की जगह फ्लोन, तो इन पे ध्यान रखना है। देखिए sentences, my brother flies to London for business every month. तो मेरा भाई हर महीने लंदन बिजनेस के सिलसिले में हवाई जहाज में उड़कर जाता है, ये सेंस बनेगी इसकी। He has flown a variety of planes and aircraft in his life. तो उसने अपने जीवन में बहुत सारे प्लेन्स और एयरक्राफ्ट उड़ाए हैं, तो Transitive हो जाएगा इसमें। There was a gun shot and all the birds flew away. बंदूक चली और सभी पंछी उड़ गए, खुद ही उड़ गए, Intransitive. Look, a number of kites are flying in the sky. देखो बहुत सारी पतंगे आकाश में उड़ रही हैं, Intransitive. The water has flowed flown above the danger line. इसमें दिक्कत आती है, तो इसमें फ्लोन नहीं होगा, फ्लोड होगा, ये बहना होगा। वाटर जो है, पानी बह गया है डेंजर लाइन के ऊपर, खतरे के निशान से ऊपर। Intransitive Verb है। Blood is still flowing from the wound. घाव से अब भी खून बह रहा है, खुद ही बह रहा है, Intransitive. हैंग वर्ब है, Intransitive और Transitive दोनों है, और एक हैंग एक और होती है, ये सिर्फ Transitive होती है। और हैंग का अर्थ होता है लटकना, लटकाना, दोनों सेंस बनेगी, लेकिन हैंग का अर्थ होता है फांसी पर लटकाना। तो इनकी फॉर्म्स देखिए, ऊपर वाली हैंग की हंग और हंग, और नीचे हैंग, हैंग्ड, हैंग्ड।
सेंटेंस देखिए, the monkey was hanging by its tail from the branch. तो बंदर खुद ही लटका हुआ था टहनी से। Intransitive. Many beautiful pictures were hung in the hall. तो बहुत सारी पिक्चर्स दीवारों पर लटकाई गई थी। तो ये Transitive सेंस है, पैसिव वॉइस है। The detective entered and hung his hat on the peg. तो जासूस अंदर आया और अपनी हैट को उसने पेग का अर्थ था खूंटी, खूंटी पर टांग दिया। Transitive Verb है। He was found guilty and hanged. तो उसे दोषी पाया गया और फांसी पर लटका दिया गया। Passive voice, transitive verb. He hanged himself under pressure. खुद को फांसी दे दी उसने प्रेशर में आकर। डिफ्यूज, डिफ्यूज बोलने में बिल्कुल सेम है, ये दोनों ही Verbs हैं। ऊपर वाली डिफ्यूज Intransitive और Transitive दोनों ही हैं और डिफ्यूज नीचे वाली सिर्फ Transitive है और इनकी फॉर्म्स भी होंगी diffused, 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 diffused. Diffuse जो ऊपर वाली है इसका अर्थ होता है फैल जाना या फैला देना, और डिफ्यूज नीचे वाले का अर्थ होता है तनाव कम कर देना या फ्यूज हटा देना, ये इसकी सेंस होती है। सेंटेंसेस देखिए, tension has diffused along the border in the last month. तो बॉर्डर पर कुछ समय से यानी एक महीने से टेंशन फैल गई है, बढ़ गई है वहां पर। The sun rays were diffused by the trees we were under. तो जिन पेड़ों के नीचे हम बैठे हुए थे उन पेड़ों से सूर्य की किरणें छन छन कर यहां वहां फैल रही थी। The sprinkling of sacred water diffused a fragrance in the atmosphere. तो जो पवित्र पानी का छिड़काव था उसने पूरे माहौल में खुशबू फैला दी। फैलाने का सेंस है, Transitive Verb है। Lalu cracked a joke which diffused the implicit tension in the air. तो लालू ने एक जोक सुनाया जिसने माहौल में एक जो छुपी हुई टेंशन थी उसको कम कर दिया। The bombs were successfully diffused. तो यहाँ जो बॉम्ब को डिफ्यूज करते हैं उसका फ्यूज उड़ाते हैं, वही सेंस होता है डिफ्यूज में, डीई आता है इसमें। लूज और लूस, ये थोड़ा फर्क होता है प्रोनाउंसिएशन में। लूज आपकी वर्ब होती है और लूस आपका एडजेक्टिव होता है। लूज Transitive Verb है, इसके बाद ऑब्जेक्ट आ सकता है। इसकी तीन फॉर्म लॉस्ट और लॉस्ट। इसका अर्थ होता है खो देना या हार जाना, और लूज का अर्थ होता है ढीला, खुला हुआ, ये सेंस होती है इसकी। He is so careless that he loses his key every day. वो इतना लापरवाह है कि अपनी चाबी रोज खो देता है। A number of people have lost their lives because of COVID-19. तो कोविड नाइनटीन की वजह से बहुत सारे लोगों ने अपना जीवन खो दिया है।
Our team suddenly came under pressure and lost the match. तो अंडर प्रेशर, प्रेशर में आ गई टीम और अचानक आ गई और मैच हार गई। Youngsters don't prefer to wear loose clothes. अब लूज का मतलब यहाँ ढीले कपड़े, यंगस्टर्स ढीले कपड़े पहनना पसंद नहीं करते। I don't buy loose items, खुले हुए आइटम्स मैं खरीदता नहीं हूँ, यानी पैकेट बंद खरीदता हूँ। वाइंड एक वूंड होता है, तो ये दोनों ही Verbs हैं। वाइंड आपके Intransitive Transitive दोनों होती है और वूंड आपका Transitive होती है। तो जो वाइंड है डब्ल्यू आई एन डी, ये विंड भी होता है, वो हवा होती है, उसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, वो नाउन है, या वाइंड हम कर रहे हैं। तो इसकी तीन फॉर्म्स होगी, वाउंड, वाउंड, और वूंड की होती है वूंडेड, वूंडेड। वाइंड का अर्थ होता है घूमना या घुमावदार होना, लपेटना, चाबी देना, और वूंड का अर्थ होता है घायल करना, चोट मार देना। सेंटेंस देखिए, this path winds down to the bank of a river. तो ये रास्ता घूमता हुआ एक नदी के किनारे जाता है। She has wound the wool into a ball in a moment. तो कुछ ही क्षण में उसने ऊन को लपेट कर उसका गोला बना दिया। He winds his watch every morning. तो हर सुबह वो अपनी घड़ी को चाबी देता है। वाइंड्स यहाँ चाबी देना। One of us was wounded in the leg. हम में से एक को पांव में चोट लगी। She was deeply wounded by the manager's remark. तो जो टिप्पणी कसी थी मैनेजर ने, उससे वो बहुत आहत हुई, घायल हो गई, सेंस ये बनेगी, उसके मन को चोट लगी। प्रिस्क्राइब और प्रिस्क्राइब, ये दो Verbs हैं, Transitive और Transitive, दोनों Verbs Transitive हैं। इनकी फॉर्म्स देखिए, प्रिस्क्राइब, प्रिस्क्राइब, प्रिस्क्राइब्ड और प्रिस्क्राइब्ड, प्रिस्क्राइब्ड। प्रिस्क्राइब जो डॉक्टर नुस्खा लिखकर देता है एक चिट पर, उसको नुस्खा लिखना, उसको प्रिस्क्राइब कहते हैं। और प्रिस्क्राइब होता है वर्जित कर देना, मना करना, कानून के द्वारा, लॉ के द्वारा। The doctor has prescribed me new medicines. तो डॉक्टर ने मुझे नई दवाइयां नुस्खे में लिख के दी हैं। Pain killers are prescribed in rare cases. तो जो पेन किलर्स होते हैं वो बहुत ही कम केसेस में दिए जाते हैं, लिख कर दिए जाते हैं। Seeking dowry is prescribed by law. तो दहेज लेना ये कानून द्वारा वर्जित है।
Some drugs are prescribed to be sold openly. कुछ ड्रग्स ओपनली खुलेआम बेचना ये वर्जित होता है। The authority has prescribed two organisations to function. तो अथॉरिटी ने दो संस्थाओं को फंक्शन करने से वर्जित कर दिया, मना कर दिया। रिफ्यूज, रिफ्यूट, दो Verbs हैं। रिफ्यूज Transitive है, रिफ्यूट भी Transitive वर्ब है, दोनों Transitive वर्ब हैं और इनकी फॉर्म होगी रिफ्यूज्ड, रिफ्यूज्ड और रिफ्यूट के रिफ्यूटेड, रिफ्यूटेड। रिफ्यूज का अर्थ होता है मना कर देना, इनकार कर देना, और रिफ्यूट का अर्थ होता है खंडन करना या गलत साबित करना तर्क देकर। तो सेंटेंस देखिए, she refuse to accept my suggestion. तो मेरे सलाह को उसने स्वीकार करने से मना कर दिया, इनकार कर दिया। We politely refuse their invitation to the gathering. तो हमने विनम्रतापूर्वक उनके Invitation को अस्वीकार कर दिया, इनकार कर दिया। He refuted the allegation of negligence against him. उसके खिलाफ लापरवाही का लगा जो आरोप था उसका उसने खंडन किया। ये सेंस बनेगी, उसको गलत साबित कर दिया भी कह सकते हैं। New scientist often refute old theories. तो नए साइंटिस्ट पुराने सिद्धांतों को गलत साबित कर देते हैं। राउट, रूट, तो ये दोनों ही Verbs हैं और दोनों ही Transitive वर्ब हैं। तो जो नीचे रूट है ये नाउन भी होता है, जैसे शॉर्ट रूट, लॉन्ग रूट, रास्ता, उसको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, यहाँ वर्ब के रूप में डिस्कस कर रहे हैं, वो सुनिएगा। राउट तीन फॉर्म्स, राउटेड, राउटेड, और रूट की तीन फॉर्म रूटेड, रूटेड। सिर्फ बोलने का फर्क है, स्पेलिंग दोनों की सेम है। राउट का अर्थ होता है हरा देना, खेल, लड़ाई या इलेक्शन में, और रूट का अर्थ होता है किसी मार्ग से भेज देना। सेंटेंसेस देखिए, Our team has routed the opponents three times this season. तो हमारी टीम ने प्रतिद्वंद्वियों को इस सीजन में तीन बार हराया है। Satellites route data all over the globe. तो सैटेलाइट्स डेटा को किसी मार्ग से भेजती है पूरे ग्लोब में, तो डेटा यहाँ पर ऑब्जेक्ट बन जाएगा। आगे देखिए, वेव और वेव बोलने में सेम है दोनों, दोनों ही वर्ब हैं, दोनों Transitive वर्ब हैं, और इनकी फॉर्म्स वेव्ड, वेव्ड और वेव्ड, वेव्ड। वेव का अर्थ होगा ऊपर वाला हाथ लहराना, हाथ हिलाना, और वेव्ड नीचे वाला ये होता है फीस या टैक्स आदि छोड़ देना, माफ कर देना। She waved me good bye, तो उसने हाथ हिलाकर मुझे विदा दी, गुड बाय कहा। The school has waived the tuition fees in the lockdown. तो स्कूल ने ट्यूशन फीस छोड़ दी है लॉकडाउन में।
लाई, लाई, ले, तीनों Verbs हैं बड़ी खतरनाक। तो ये पहली दोनों Intransitive वर्ब हैं और नीचे वाली Transitive वर्ब है। इनकी फॉर्म्स देखिए, लाइड, लाइट, दूसरे की ले, लेन, तीसरे की लेट और लेड। इनके अर्थ देखिए, लाई जो सबसे पहला है, जानते हैं आप, झूठ बोलना, और लाई की होता है लेट जाना या बिछ जाना, इस सेंस में होता है। और ले का अर्थ लिटाना, बिछाना, अंडे देना। ये जिसको लिटाएंगे बिछाएंगे ऑब्जेक्ट हो जाएगा, अंडे भी ऑब्जेक्ट हो जाएगा, Transitive वर्ब है। सेंटेंस देखिए, she lied to me that she had forgiven me, तो उसने झूठ बोला था कि उसने मुझे माफ कर दिया है। I lay awake all night thinking about my result, तो मैं सारी रात अपने रिजल्ट के बारे में सोचता हुआ जगता रहा, मतलब लेटा रहा जाग कर। The books were lying all over the floor, तो किताबें पूरी फर्श पर बिखरी हुई थी, पड़ी हुई थी। The hen lays a colourful in this story, तो इस कहानी में मुर्गी एक रंग बिरंगे अंडे देती है। The man laid the blanket over his body, तो व्यक्ति ने क्या किया, अपने ऊपर, अपनी बॉडी पर ब्लैंकेट ले लिया, ढक लिया। अश्योर, इंश्योर, इंश्योर, तीनों Verbs हैं, तीनों Transitive वर्ब हैं। इनकी forms assured, assured, insured, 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 insured. Assure का अर्थ होता है आश्वासन देना, किसी को भरोसा दिलाना। इंश्योर का अर्थ होता है सुनिश्चित कर देना, पक्का कर देना। और इंश्योर बीमा करना, स्कूटर, बाइक, कार करते हैं जो वो। The villagers assured us of their royal support, तो गांव वालों ने हमें अपनी सपोर्ट का भरोसा दिलाया, आश्वासन दिलाया। The parents assured themselves that the kids were safe, तो पेरेंट्स ने अपने आप को भरोसा दिलाया कि बच्चे सुरक्षित हैं। Corona warriors ensure the safety of people in the world, तो कोरोना से लड़ने वाले जो वॉरियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, ये सब तो हमारी सेफ्टी को सुनिश्चित करते हैं। Hard work and struggle ensured him success, तो मेहनत और संघर्ष ने उसकी सफलता को सुनिश्चित कर दिया, पक्का कर दिया। I insure my scooter every year, तो हर साल मैं अपने स्कूटर को इंश्योर, बीमा करवाता हूं।
करते हैं वही टेस्ट जो शुरू में आपको दिया था मैंने। तो सबसे पहले देखिए, The pilgrims were so tired that they laid lay light under a huge tree. तो इसमें ले आएगा। पिलग्रिम्स तीर्थ यात्री इतने थक गए थे कि वो बड़े से पेड़ के नीचे लेट गए। The watchman ensured assured that all the lights had been turned off. तो वॉचमैन ने सुनिश्चित किया कि सभी लाइट्स बंद हैं, तो इंश्योर्ड आएगा। The monkeys had fallen felled all the plants before the gardener came. तो बंदर सभी छोटे पौधे गिरा चुके थे, गिराने की सेंस है फेल्ड आएगा, गार्डनर के आने से पहले। The intake of medicines without pain has been prescribed prescribed. तो वर्जित होता है बिना दर्द के कुछ दवा लेना। Kaveri house always routs roots all the houses in cleanliness. तो कावेरी हाउस सफाई में सभी हाउसेस को हरा देता है, हराने की सेंसेस में। She has accepted the responsibilities and waived waived all her rights. तो उसने जिम्मेदारियों को स्वीकार किया और अपने हकों को, अपने अधिकारों को उसने छोड़ दिया। छोड़ने की सेंस आएगी waived. After the meeting one doubt was raising rising a question in my mind. Meeting के बाद एक डाउट मेरे मन में सवाल पैदा कर रहा था, उठा रहा था सवाल, raising. My wit diffused diffused the stress and peace diffused diffused there. तो मेरी हाजिर जवाबी ने तनाव को कम कर दिया, डिफ्यूज्ड, और वहां शांति फैल गई, diffused. She did the laundry and hung hanged it out to dry. तो उसने कपड़े धोए और बाहर सुखा दिए, लटका दिए सुखाने के लिए, तो हंग आएगा इसमें। A post of manager is laying lying vacant in the company. तो एक मैनेजर की पोस्ट खाली पड़ी हुई है, पड़ी हुई है, lying. The cashier refuted refused the notion that he had sought the bribe. तो कैशियर ने इस धारणा को गलत साबित किया कि उसने रिश्वत ली है, तो गलत साबित करना रिफ्यूटेड आएगा। Her sister is so irritable that she loses loses her temper shortly. तो उसकी बहन इतनी चिड़चिड़ी है कि बहुत जल्दी उसे गुस्सा आ जाता है, तो अपना धैर्य खो देती है, तो खोना लूजेस आएगा।
Can you ensure assure us of timely delivery of the item? तो यहाँ पर सुन, आश्वासन दिलाना होता है टाइमली डिलीवरी की, तो कैन यू एश्योर। तो देखा, ये कुछ एक और Confusing Verbs थी जो हमने डिस्कस की। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं और आपके पास कोई क्वेश्चन या सजेशन हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उनके जवाब दूंगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं बाकी वीडियोस के लिंक्स डाल रहा हूं, जिन्होंने नहीं देखे वो देख सकते हैं। बाकी नए टॉपिक के साथ नई क्लास में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए हैव ए नाइस टाइम।